नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Shravan Patwa और आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं solar energy corporation of India में वेरियस रिक्रूटमेंट जो निकला हुआ है उसके लिए हम लोग बात करने वाले हैं। इस तरह जो है SECI के ऑफिशियल साइट पे आप जाएंगे तो यहाँ करियर टैब पे आपको क्लिक करना है। करियर टैब पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे notification requirement for young and dynamic professionals दिखाई देगा। यहाँ पे आपको क्लिक here पे डाउनलोड करके जो है आपको नोटिफिकेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं वे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे द्वारा जो भी नॉलेजेबल वीडियो पोस्ट किया जाता है वह आपको हर पल मिलती रहे। दोस्तों, इस तरह आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं कि solar energy corporation of India limited के द्वारा जो है यह रिक्वायरमेंट जारी किया गया है। Requirement for young and dynamic professionals के लिए जो है यहाँ पे रिक्वायरमेंट जारी किया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि पोस्ट, नंबर ऑफ पोस्ट और जॉब स्पेसिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस और एज लिमिट का क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहले हम बात करें मैनेजर बिजनेस के लिए, तो यहाँ पे first class MBA, 2 years PG D B M in marketing of relevant degree फिर 60% मार्क्स के साथ जो है पास आउट होना चाहिए और साथ ही यहाँ पे 7 ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। इनका जो है पे स्केल यहाँ पे दिया हुआ है। साथ ही सीनियर ऑफिसर के लिए यहाँ पे 2 पोस्ट है, first class MBA with 60% marks और in HR social work MSW for a recognised university के साथ जो है पास आउट होना चाहिए। यहाँ इनका एज क्राइटेरिया 22 32 ईयर्स है, 32 ईयर्स है। साथ ही यहाँ पे सीनियर इंजीनियर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए 2 years post graduate degree in computer science application और engineering degree in computer science and IT 60% marks of the CGP और पॉइंट स्केल। यहाँ पे जो है इनका 32 ईयर्स जो है इनका एज क्राइटेरिया दिया हुआ है। और साथ ही यहाँ पे एसआर अकाउंटेंट ऑफिसर के लिए सीए और सीएमए और 2 years MBA with specification in financial with minimum 60% mark के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए। इनका भी एज क्राइटेरिया जो है 32 ईयर्स दिया हुआ है। सेक्रेटरी ऑफिसर के लिए जो है यहाँ पे वन एक पोस्ट है। यहाँ पे कैंडिडेट जो है member of company secretary of India ACS candidate must have secure secure minimum 55 marks के साथ जो है इनको पास आउट होना चाहिए। Supervisor के लिए है 2 post, graduate in any degree के साथ होना चाहिए और साथ ही यहाँ पे 1 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इनका भी एज क्राइटेरिया 32 इयर्स दिया हुआ है। जूनियर प्रोग्रामर के लिए diploma in computer science engineering application, इनका भी एज क्राइटेरिया 32 इयर्स हुआ है। इनका भी वर्क एक्सपीरियंस जो है 1 ईयर का होना चाहिए।
उसके बाद जो है अकाउंटेंट का है post number of post three, इनका जो है एम कॉम और B com honours with minimum 55 marks के साथ उत्तीर्ण अभ्यर्थी यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। इनका एज क्राइटेरिया 32 इयर्स है। Supervisor के लिए 13 पोस्ट है, diploma in mechanical electrical civil engineering, इनका भी 32 इयर्स है और इनके पास भी वन ईयर पोस्ट का वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। साथ ही यहाँ पे अदर टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे वैकेंसीज एंड रिजर्वेशन के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। और साथ ही हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन जो गवर्नमेंट के थ्रू होता है वह भी यहाँ पे आपको मिलेगा। साथ ही यहाँ पे relaxation in upper age limit का भी यहाँ पे प्रावधान है कि किस कितना जो है आपको आरक्षण मिलेगा, कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया हुआ है। साथ ही यहाँ पे पैकेज जो आपको मिलने वाला है सैलरी, वह वह किन किन फैसिलिटीज़ के साथ जो मिलेगा उसका उल्लेख यहाँ पे दिया हुआ है। साथ ही यहाँ पे सिलेक्शन क्राइटेरिया जो है दिया हुआ है, depending upon the number of application, application के ऊपर डिपेंड करता है। साथ ही यहाँ पे limit of number of application to be called for a particular post based on marks obtained दसवीं बारहवीं graduation and any decided written exam. यहाँ पे जो दिया हुआ है सिलेक्शन प्रोसेस का, यहाँ पे फॉर्म भरने के ऊपर डिपेंड पड़ेगा, उसके हिसाब से जो है वहाँ से रिटन टेस्ट और ग्रुप डिस्कशन इंटरव्यू के लिए जो है आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो आप प्रोवाइड करेंगे उसके माध्यम से जो है आपको जानकारी दिया जाएगा। साथ ही यहाँ पे अदर कंडीशन दिया हुआ है जिसमें इसमें ऑल इंडिया के अभ्यर्थी जो है अप्लाई कर पाएंगे। और साथ ही यहाँ पे SECI का जो साइट दिया हुआ है उसके माध्यम से ही जो है आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। और साथ ही यहाँ पे no application fees will be charged, यहाँ पे कोई भी फीस नहीं है अप्लाई करने का। और साथ ही एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे सेवन नंबर पे देख सकते हैं कि जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग किए हैं उनको जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट होता है वह यहाँ पे अनुभव वर्क एक्सपीरियंस के तौर पे जो है मान्य किया गया है। तो जहाँ से भी आप लोग को अप्रेंटिसशिप करने का मौका मिला मिले तो वहाँ से अप्रेंटिसशिप ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस के तौर पे इसका काउंट होगा। साथ ही यहाँ पे जो है यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ओपन जो है दस दो दो हज़ार इक्कीस से नौ तीन दो हज़ार इक्कीस तक रहेगा। इसी बीच में जो है आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। तो यह नोटिफिकेशन आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन तक जानकारी पहुंच सके। आप सभी हमारे टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक पेज से जरूर जुड़े, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।